महाराजा अग्रसेन का जीवन परिचय vertical bar Maharaja Agrasen history in Hindi. मान्यता है कि महाराजा अग्रसेन महाराजा अग्रसेन अग्रवाल जाति के पितामह थे। धार्मिक मान्यतानुसार इनका जन्म मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्रीराम की चौंतीसवीं पीढ़ी में सूर्यवंशी क्षत्रिय कुल के महाराजा वल्लभसेन के घर में द्वापर के अंतिम काल और कलयुग के प्रारंभ में आज से पाँच हजार वर्ष पूर्व हुआ था। उन्हें उत्तर भारत में व्यापारियों के नाम पर अग्रोहा का श्रेय दिया जाता है और यज्ञों में जानवरों को मारने से इनकार करते हुए उनकी करुणा के लिए जाने जाते हैं। महाराजा अग्रसेन की कर्मभूमि रही अग्रोहा में बना अग्रोहा धाम देश के पांचवें धाम के रूप में प्रसिद्ध। महाराजा अग्रसेन जी की ख्याति अग्रवाल समाज अथवा वैश्य समाज के जनक के रूप में फैली हुई है। क्षत्रिय कुल में जन्मे अग्रसेन जी को पशुओं की बलि आदि देने से घोर नफरत थी, इसलिए उन्होंने अपना क्षत्रिय धर्म छोड़कर वैश्य धर्म स्वीकार किया था। अपनी दया और करुणा के लिए पहचाने जाने वाले महाराजा अग्रसेन जी ने व्यापारियों के राज्य अग्रोहा की स्थापना की थी। वहीं अग्रवाल समाज के सभी 18 गोत्रों का जन्म इन 18 पुत्रों के नाम पर किया गया था। आइए जानते हैं महाराजा अग्रसेन जी के जीवन एवं उनके जुड़े कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में। अग्रसेन सौर वंश के एक वैश्य राजा थे जिन्होंने अपने लोगों के लिए वनिका धर्म को अपनाया था। वस्तुतः अग्रवाल का अर्थ है अग्रसेन के बच्चों या अग्रसेन के लोग। हरियाणा क्षेत्र के हिसार के पास प्राचीन कुरु पंचला में एक शहर जिसे अग्रसेन ने स्थापित किया था। महाराजा अग्रसेन का जन्म स्थान और प्रारंभिक शिक्षा। महाराजा अग्रसेन बटा महाराजा अग्रसेन जी का जन्म अश्विन शुक्ल प्रतिपदा को हुआ, जिसे अग्रसेन जयंती के रूप में मनाया जाता है। महाराजा अग्रसेन का जन्म लगभग पाँच हजार वर्ष पूर्व प्रताप नगर के राजा वल्लभ के यहाँ सूर्यवंशी क्षत्रिय कुल में हुआ था। वर्तमान में राजस्थान व हरियाणा राज्य के बीच सरस्वती नदी के किनारे प्रतापनगर स्थित था। राजा वल्लभ के अग्रसेन और शूरसेन नामक दो पुत्र हुए। agrasen maharaj वल्लभ के ज्येष्ठ पुत्र थे। उनकी माता का नाम भगवती था।
महाराजा अग्रसेन के जन्म के समय गर्गऋषि ने महाराज वल्लभ से कहा था कि यह बहुत बड़ा राजा बनेगा, इसके राज्य में एक नई शासन व्यवस्था उदय होगी और हजारों वर्ष बाद भी इनका नाम अमर होगा। इतिहास के मुताबिक इनका जन्म कलयुग के प्रारंभ और द्वापर युग के अंतिम चरण में हुआ था। उस समय राम राज्य हुआ करते थे, अर्थात राजा प्रजा के हित में कार्य करते थे। यही सिद्धांत को राजा अग्रसेन ने भी बढ़ाया, जिनके कारण वे इतिहास में अमर हुए। इनकी नगरी का नाम प्रतापनगर था। बाद में इन्होंने अग्रोहा नामक नगरी बसाई थी, जो आज एक प्रसिद्ध स्थान है। महाराजा अग्रसेन की जन्म तिथि और समय। महाराजा अग्रसेन की जन्म तिथि और समय के बारे में कोई सटीक साक्ष्य मौजूद नहीं है, परंतु कहा जाता है उनका जन्म तीन एक तीन शून्य प्लस संवत दो शून्य सात तीन विक्रम संवत शुरू होने से करीब तीन हजार एक सौ तीस साल पहले हुआ था। agrasen maharaj जी का विवाह, Maharaja Agrasen life history. Maharaja Agrasen ji की पहली शादी राजा नागराज की पुत्री राजकुमारी माधवी से हुई थी। उनकी यह शादी स्वयंवर के माध्यम से की गई। राजा नागराज के यहाँ आयोजित इस स्वयंवर में राजा इंद्र ने भी हिस्सा लिया था। वहीं स्वयंवर के दौरान राजकुमारी माधवी जी के धारा महाराजा अग्रसेन जी को अपने वर के रूप में चुनने से राजा इंद्र को काफी अपमानित महसूस हुआ और इससे क्रोधित होकर उन्होंने प्रतापनगर में बारिश नहीं करने का आदेश दिया, जिससे प्रतापनगर में भयंकर अकाल के हालत बन गए एवं चारों तरफ त्राहिमाम मच गया। प्रजा भूख प्यास से तड़पने लगी, जिसे देखकर महाराज अग्रसेन और उनके भाई शूरसेन ने अपने प्रतापी और दिव्य शक्तियों की से राजा इंद्र से घमासान युद्ध कर अपने राज्य प्रतापनगर को भयंकर अकाल जैसे महासंकट से उबारने का फैसला लिया। वहीं इस युद्ध में महाराजा अग्रसेन का पलड़ा भारी था, लेकिन महाराजा अग्रसेन की विजय सुनिश्चित होने के बावजूद भी देवताओं ने नारद मुनि के साथ मिलकर महाराजा अग्रसेन और इंद्र के बीच सुलह करवा दी। लेकिन इसके बावजूद भी प्रतापनगर की जनता की मुसीबतें कम होने का नाम नहीं ले रही थी। इंद्र एक के बाद एक नई मुसीबत खड़ी कर प्रतापनगर की जनता का जीना मुहाल कर रहे थे, जिसे देखते हुए महाराजा अग्रसेन ने हरियाणा और राजस्थान के बीच में सरस्वती नदी के किनारे स्थित अपने राज्य प्रतापनगर को इंद्र के कुप्रभाव से बचाने के लिए भगवान शंकर और माता लक्ष्मी की कड़ी तपस्या की।
महाराजा अग्रसेन की इस तपस्या के दौरान इंद्र ने कई तरह की परेशानी खड़ी करने की कोशिश की, लेकिन महाराजा अग्रसेन की कड़ी तपस्या से देवी लक्ष्मी प्रसन्न हुई। इसी दौरान महाराजा अग्रसेन ने देवी लक्ष्मी लक्ष्मी को इंद्र की समस्या के बारे में बताया, जिसके बाद देवी लक्ष्मी ने अग्रसेन जी को सलाह दी कि अगर वे कोल्हापुर के राजा महीरथ नागवंशी की पुत्री से विवाह कर लेंगे तो उन्हें उनकी सभी शक्तियां प्राप्त हो जाएंगी, जिसके चलते इंद्र को महाराजा अग्रसेन से आमना-सामना करने से पहले कई बार सोचना पड़ेगा। इस तरह महाराजा अग्रसेन ने राजकुमारी सुंदरावती से दूसरा विवाह कर प्रतापनगर को संकट से बचाया। इसके साथ ही देवी लक्ष्मी ने उनसे यह भी कहा कि वे निडर होकर बिना किसी भय के नए राज्य की स्थापना करें। अग्रोहा की स्थापना। अग्रोहा माता लक्ष्मी के आदेशानुसार प्रतापनगर के प्रिय राजा महाराजा अग्रसेन एक नए राज्य के लिए जगह का चयन करने के लिए अपनी रानी के साथ भारत भ्रमण पर निकल पड़े। उन्होंने अपनी इस यात्रा के दौरान एक समय में उन्हें अपनी इस यात्रा के दौरान कुछ बाघ शावक और भेड़िया शावकों को एक साथ देखा और इसे उन्होंने शुभ संकेत एवं बहादुरी की कर्मभूमि समझते हुए चुना और अपने नए राज्य अग्रोहा की स्थापना की। आपको बता दें कि शुरुआत में कुछ ऋषि मुनियों और ज्योतिषियों की सलाह पर उन्होंने अपने नए राज्य का नाम अग्रेगण रखा, जिसे बाद में अग्रोहा कर दिया गया। आपको बता दें कि अग्रोहा हरियाणा प्रदेश के हिसार के पास स्थित है। यहाँ माता लक्ष्मी का विशाल मंदिर जहाँ देवी बेहद आकर्षक रूप में विराजमान है। इस संस्कृति की स्थापना से ही जिसे अग्रोहा नाम से जाना जाता है। वर्तमान में अग्रोहा का काफी विकास हो रहा है। यहाँ महाराजा अग्रसेन और माता वैष्णव देवी का भी एक भव्य मंदिर है। अग्रवाल समाज वैश्य जाति का जन्म के पितामह के रूप में महाराजा अग्रसेन अग्रवाल समाज। क्षत्रिय कुल में जन्मे महाराजा अग्रसेन ने पूजा एवं धार्मिक अनुष्ठानों में पशु बलि की निंदा करते हुए अपना धर्म त्याग दिया था एवं नए वैश्य अग्रवाल समाज की स्थापना की थी और इस तरह वे अग्रवाल समाज के जनक बने थे। हालांकि अग्रवाल समाज की उत्पत्ति तो हो गई थी, लेकिन शुरुआत में यह पूर्ण रूप से व्यवस्थित नहीं थे। इसे व्यवस्थित करने के लिए 18 यज्ञ किए गए थे और फिर उनके आधार पर गोत्र बनाए थे।
agrasen maharaj के 18 पुत्र। agrasen maharaj के 18 पुत्र थे। उन सभी पुत्रों का यज्ञ का संकल्प दिया गया, जिन्हें 18 ऋषि मुनियों ने पूरा करवाया। यज्ञ में बैठे सभी 18 गुरुओं के नाम पर ही अग्रवंश, अग्रवाल समाज की स्थापना हुई। वहीं 18वें यज्ञ में जब पशु बलि की बात आई तब प्रतापनगर के अग्रोहा धाम के संस्थापक महाराजा अग्रसेन ने इस बात का जमकर विरोध किया और इस तरह आखिरी युद्ध में पशु बलि देने से रोक दिया। अग्रवाल समाज के सभी 18 गोत्रों के नाम इस प्रकार है। अग्रवाल समाज के 18 गोत्र। अग्रवाल समाज गोत्रा लिस्ट क्रमांक गोत्र वास्तविक गोत्र भगवान एक ए र ओ न एरन औरवा इंद्रमल दो बंसल वत्स्य विशिष्ट तीन बिंदल विंदल विशिष्ट वृंदेव चार भंडल धौम्या वासुदेव पाँच धारण देरन धन्यास धवनदेव छह गर्ग गर्गेया गर्गास्य पुष्पादेव सात ग ओ य ल गोयल गोमिल गेंदुमल गोयंका आठ गोयन गंगल गौतन गोधर नौ ज ई दल जेमिनो जैत्रसंग दस कंसल कौशिक मणिपाल ग्यारह क उच्छल कुच्चल कश्यप करांचंज बारह मध उक उल मुद्रल मुद्रल माधवसेन तेरह मंगल मांडव अमृतसेन चौदह म इ तल मैत्रेय मंत्रप्ति पंद्रह न ग ल नागल नागेंद्र नरसेव सोलह सिंघल सिंगला शंदलिया सिंधुक्ति सत्रह तायल तैतिरे ताराचंद अठारह तिंगल तुंगल तांडव तंबोल कारना। इस तरह अग्रवाल समाज वैश्य समाज की उत्पत्ति हुई। यह समाज प्रमुख रूप से व्यापार के लिए जाना जाता है। agrasen maharaj का एक ईंट और एक रुपया का सिद्धांत महाराजा अग्रसेन सिद्धांता। महाराजा अग्रसेन का एक ईंट और एक रुपया का सिद्धांत काफी प्रचलित है। दरअसल एक बार अग्रोहा में अकाल पड़ने से चारों तरफ भूखमरी, महामारी जैसे विकट संकट की स्थिति पैदा हो गई थी। वहीं इस विकट समस्या का हल निकालने के लिए जब agrasen maharaj अपनी वेशभूषा बदलकर नगर का भ्रमण कर रहे थे, तभी उन्होंने देखा कि चारों ओर त्राहि-त्राहि मच गई। ऐसे में समस्या का समाधान ढूंढने के लिए अग्रसेन जी वेश बदलकर नगर भ्रमण कर रहे थे। इसी दौरान उन्होंने देखा कि एक परिवार में सिर्फ चार लोगों का भी खाना बना था और उस परिवार में एक मेहमान के आने पर खाने की समस्या उत्पन्न हो गई। तब परिवार के सदस्यों ने अपनी अपनी थालियों से थोड़ा-थोड़ा खाना निकालकर आए मेहमान के लिए पांचवी थाली परोस दी। इस तरह मेहमान की भोजन की समस्या का समाधान हो गया।
इससे प्रभावित होकर अग्रवाल समाज के संस्थापक महाराजा अग्रसेन ने एक ईंट और एक रुपया के सिद्धांत की घोषणा की। उन्होंने अपने इस सिद्धांत के मुताबिक नगर में आने वाले हर नए परिवार को नगर में रहने वाले हर परिवार की तरफ से एक ईंट और एक रुपया देने के लिए कहा, ताकि नगर में आने वाला नया परिवार नगर में पहले से रह रहे हर एक परिवार से प्राप्त ईंटों अपने घर का निर्माण कर सके एवं उन रुपयों से अपना बिजनेस स्थापित कर सके। इस सिद्धांत की घोषणा के बाद महाराजा अग्रसेन जी को समाजवाद के प्रणेता के रूप में नई पहचान मिली। महाराजा अग्रसेन जी को उनके करुणामयी स्वभाव, समाजवाद के प्रवर्तक, युग पुरुष और राम राज्य के समर्थक के रूप में जाना जाता है। उनके धारा समाज के लिए किए गए महान कामों के लिए उन्हें युगोयुगांतर तक याद किया जाएगा। महाराजा अग्रसेन को मिले सम्मान और पुरस्कार। महाराजा अग्रसेन अवार्ड। प्रतापनगर के महाराजा अग्रसेन जी ने न सिर्फ व्यापार करने वाला अग्रवाल अथवा वैश्य समाज की उत्पत्ति की, बल्कि अपने महान विचारों एवं महान कामों के बल पर समाज को एक नई दिशा दी। वहीं महाराज अग्रसेन ने सभी को व्यापार एवं समाजवाद का महत्व भी समझाया। भारत सरकार ने 24 सितंबर 1976 को उनके सम्मान में डाक टिकट जारी किया था। इसके अलावा भारत सरकार ने उन्नीस सौ पंचानवे में महाराज अग्रसेन उनके सम्मान में एक जहाज लिया था। agrasen maharaja जी के जीवन का आखिरी समय। महाराजा अग्रसेन डेथ। अग्रवाल समाज एवं अग्रोहा धाम की स्थापना कर करीब 100 साल तक शासन करने के बाद राजा अग्रसेन ने अपना कार्यभार अपने सबसे बड़े एवं बुद्धिमान पुत्र विभु को सौंप दिया और अपने जिम्मेदारियों से मुक्त हो गए। वे खुद वन की तरफ प्रस्थान कर गए। आपको बता दें कि उनके करुणा भाव, कर्मठता, क्रियाशीलता एवं न्यायप्रियता की वजह से उन्हें समाज में भगवान का दर्जा दिया गया। यही नहीं, महाराजा अग्रसेन जी जैसे महान शासक पर भारतेंदु हरिश्चंद्र जी द्वारा कई किताबें भी लिखी गई। हमेशा जनता की भलाई में काम करने वाले भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ऐसे शासक थे जिन्होंने लोगों को न सिर्फ आर्थिक नीतियों का महत्व समझाया, बल्कि 29 सितंबर साल 1976 में महाराजा अग्रसेन जी ने अग्रोहा को धार्मिक धाम बनाया। वहीं वर्तमान में काफी संख्या में लोग यहां आते हैं।
यहाँ अग्रसेन जी का मंदिर भी बनवाया गया था, जिसकी स्थापना साल उन्नीस सौ उनसठ में बसंत पंचमी के दिन की गई थी। यह तीर्थ अग्रवाल समाज के प्रमुख तीर्थों में से एक है। यहाँ हर साल हजारों की संख्या में इस समाज के लोग आते हैं। अग्रसेन जयंती, महाराजा अग्रसेन जयंती। अग्रवाल समाज के संस्थापक महाराजा अग्रसेन जी के जन्मदिवस को जयंती के रूप में धूमधाम से मनाया जाता है। आश्विन शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा अर्थात नवरात्रि के पहले दिन अग्रसेन जयंती के रूप में मनाया जाता है। इस दिन तरह-तरह के आयोजन किए जाते हैं एवं विधि विधान से पूजा अर्चना की जाती है। महाराजा अग्रसेन की जयंती को लेकर अग्रवाल समाज के लोग कई दिन पहले से ही इसकी तैयारियों में जुट जाते हैं। इस दौरान कई भजन कीर्तन एवं नाट्य प्रतियोगिताओं समेत कई विशाल कार्यक्रमों का भी आयोजन किया जाता है। इस दौरान पूरे शहर से भव्य रैली निकाली जाती है, जिसमें अग्रवाल समाज के लोग हिस्सा लेते हैं। agrasen maharaj के प्रसिद्ध स्लोगन agrasen maharaj स्लोगन। नए समाज का निर्माण किया, जनक पिता बनकर आपने वैश्य जाति का निर्माण किया, आगे बढ़ने का आपने विचार दिया। जय अग्रसेन, जय अग्रोहा। जिसके हृदय में दूसरे का हित बसता है, उनको जगत में कुछ भी दुर्लभ नहीं है। जो अपने जैसा दूसरों को भी सुखी देखने की कामना रखते हैं, उनके पास रहने से विद्या प्राप्त होती है और अज्ञान का अंधकार दूर होता है। बांध कर पगड़ी जब महाराजा अग्रसेन जी तैयार होते, उठाकर तलवार जब घोड़े पर सवार होते, देखते सब लोग और कहते कि काश हम भी अग्रवाल होते। आपने पशुबली को रोका, हर किसी को इसके लिए टोका, परंपरा को आपने झुठलाया, नए न्यारे समाज को बना डाला। हे agrasen maharaj, आपको हमारा सादर नमन हो, शत शत प्रणाम। एक ईंट और एक रुपया है आपका नारा, दिल से हम सब करते आपका जयकारा। Maharaja Agrasen biography and life history in Hindi में दी गई इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो कृपया हमारा यूट्यूब पेज लाइक करें या कोई टिप्पणी कमेंट्स हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में करें। Maharaja Agrasen essay and life story in Hindi व नई पोस्ट डायरेक्ट में पाने के लिए सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।